इस वक्त पूरी दुनिया में पुतिन के उस कारखाने की चर्चा हो रही है जिसे मौत वाली फैक्टरी कहा जा रहा है पुतिन ने इस फैक्टरी में अपने रक्षा मंत्री को बेजा और फिर ये विडियो पूरी दुनिया में वारल कर दिया गया बताया जा रहा है कि जलंस्की को F-16 फाइटर जेट मिलने से पहले पुतिन ने बहुत बड़ा चक्रवी उरचना शुरू कर दिया है स्क्रीन पर पहली बार रूस का सबसे खतरनाक हतियार ये हतियार कैसे तयार हुँ रहा है ये हतियार कितने बड़े पैमाने पर तयार हुँ रहा है ये सब देख कर पुतिन के दुश्पनों के होश ओड़ जाएंगे स्क्रीन पर पहली बार S-400 एयर डिफेंस सिस्टम की फैक्टरी देखिए ये योक्रेन के युद्ध में सबसे बड़े हमले की तयारी है कह सकते हैं कि ये नैथों के खिलाब सबसे बड़ी जंग के लिए रूस तयार बैठा है स्क्रीन पर पहली बार देखिए S-400 की मिसाइल कैसे बन रही है एक तरफ लॉंचर और दूसरी तरफ मिसाइल इन तस्वीरों में बहुत मसाला है इन तस्वीरों को आप पुतिन की ताकत का सबसे बड़ा शोक है सकते है पुतिन के इस खुफिया फैक्टरी को देखकर अमेरिका के भी होश उड़ गए है बाइडन ने अपनी फैक्टरी से रिपोर्ट लेनी शुरू करती है बाइडन को भी यकीन नहीं आ रहा कि पुतिन की मिसाइल फैक्टरी में इतनी तेजी से काम चल रहा है इसकी बहुत बड़ी बज़ा है पुतिन ने अब जो मांगा है उन्हें मिला है पुतिन ने टैंक मांगा रूस की सेना को टैंक मिला पुतिन ने ड्रोन मांगा रूस की सेना को ड्रोन मिला पुतिन ने मिसाइल मांगी रूस की सेना को मिसाइल मिली इन हथ्यारों के साथ पुतिन ने योग्रेन में बड़ा कहर मचाया है बड़े-बड़े शहर आज रूस के मिसाइल हमलों के रूस टार्गेट बन रहे है और समीनी ओपरेशन के लिए भी जब पुतिन ने ज्यादा फॉज मांग गई रूस में वारण नई भरती शुरू हो गई पुतिन ने जो मांगा है पुतिन को वो मिला है जोक्रेन के युद्ध में धीरे-धीरे ही सही लेकिन रूस ने पकड़ और मजबूत बनाई है पुतिन की तैयारी बहुत पुक्ता कही जा रही है अब पुतिन की हत्यार वाली फैक्ट्री 24 इंटु 7 काम कर रही है जिसमें दिन रात ऐसे हत्यार तैयार हो रहे हैं जो रूस को वाल्ल वार लड़ने में भी मदद करेंगे ऐसा दावा पश्चिन देश की मीडिया का भी है क्योंकि अब पुतिन को जैलन्सकी की तरफ से खत्रा बहुत बड़ा है यो उक्रेन को F-16 मिलने जा रहा है तो दूसरी तरफ नैटो के फाइटर जेट भी रूस से लड़ने को तैयार है इसलिए दुश्मन के लड़ाखो विमानों को रोकने के लिए पुतिन ने बड़ी तैयारी शुरू कर दी है F-16 भूस के आस्मान में भटक कर भी ना पाए इसके लिए पुतिन ने अपने रक्षा मंत्री शोईगू को नई जिम्मेदारी दी पुतिन ने सरगेई शोईगू को S-400 की फैक्टरी में भेज दिया थाकि ग्राउंड रिपोर्ट मिले कि कितनी मिसाइल तयार हो गई है S-400 एयर डिफेंस सेस्टम बनाने वाली रूस की कल्पनी अलमाज एंटे कॉर्पोरेशन की ये फैक्टरी एक सीक्रेट लोकेशन पर है जिसकी जानकारी नहीं दी गई शोई को आय तो उनके एक तरफ S-400 के कैनिस्टर तयार हो रहे थे तो दूसरी तरफ उसकी एयर डिफेंस मिसाइल तयार हो रही थी इन तस्वीरों में बहुत जान है इन तस्वीरों में युद्ध का पूरा बजट समझा जा सकता है इन तस्वीरों में F-16 की मौत को भी देखा जा सकता है इसमें कोई शक नहीं कि अगर F-16 का सामना रूस के S-400 से हुआ तो वो हमला करने से पहले ही मारा जाएगा रूस का ये air defense system दुनिया का सबसे बेतरीन हथियार माना जाता है और भारत के आलाबा चीन समेथ कई देश इससे लेस हो चुके हैं S-400 के missile 400 किलोमेटर की रेंज तक F-16 को मार सकती है इसकी गैरंटी खुद पुतिन देते हैं इस वप्तिय missile factory सिर्फ S-400 ही नहीं बलकि दो और तरह के air defense भी तयार कर रही है जिनकी तैनाती पहले से योग्रेन की जमीन या कहीं की डॉन बास के आसपास है मारियूपुल में भी है और उन सभी जगों पर है जहांपर योग्रेन के fighter jet और जैलन्सकी के drone हमले के फिराक में रहते हैं यहां S-400 के अलावा S-300 और S-350 air defense system भी तयार हो रहा है इसमें S-400 की range शार सो किलो मेटर से जादा है S-300 के आदुमिक वर्जन की range धाई सो किलो मेटर है वहीं S-350 की range देड़ सो किलो मेटर तक है सरगेई शोईगो ने पुतिन को report भेज दी है और इस faculty को दिये गए order और deadline के बारे में भी बता दिया है इसी पर पुतिन की planning निर्बर करती है इसी तैयारी को देखकर पुतिन अपने अगले हमले का दायरा set करेंगे पुतिन को इस बात का पूरा शक है कि खेर सौन में बांग पर हुए हमले के बाद जैलेंसकी एक बड़ी साजिश रच रहे है और वो जवावी हमले के नाम पर मौसको पर फिर से अटैक की तैयारी कर रहे है जैलेंसकी के फाइटर जेट से लेकर उनके ड्रोन को मौसको तकाने से रोकनी की तैयारी कैसी है इसे समझने की जरूरत में रूस का बॉर्डर ही नहीं खास कैपिटल सिटी मौसको को बचाने के लिए बहुत ही बगता एर डिफेंस जोन बनाया गया है इसमें सबसे बारी सरकल को S-500 एर डिफेंस सिस्टम बचाता है जो विमान ही नहीं पर माडू बलेस्टिक मिसाइल को भी रोक सकता है इसके अंदर का दारा S-400 एर डिफेंस सिस्टम देखता है 2022 में युद्ध के बाद 2023 में पुतिन ने अपनी हथियार फैक्ट्रियों को दिन दूना रात चौगोना काम करने का आदेश दिया है और इसमें वो कामयाब भी हुए है पुतिन की हथियार फैक्ट्री देखिए इसमें टैंक भी बन रहा है इसमें मिसाइलें भी तैयार हो रही है इसमें ड्रोन भी बन रहे है और इसमें बम और गोला बारूत भी तैयार हो रहा है इस फैक्ट्री में एक बड़े मिशन मोट पर काम चल रहा है पुतिन यहां जरा भी देरी नहीं चाहते पुतिन यहां हफते के सातों दिन और दिन के 24 गंटे काम करवा रहे हैं पुतिन का दावा है कि रूस का हत्यारों वाला गोदाम हमेशा पूरी कैपसिटी के साथ भरा रहेगा पुतिन का कहना है कि फॉज को जो पसंद है फॉज जिस हथियार से बेटर तरीके से लड़ सकती है उसे वही सप्लाई किया जाए इसलिए जब योगरेन के युद में जैलंस की नए नए हथियार दिखा रहे हैं तब पुतिन उन आधुनिक वेपन सिस्टम को बहुत ही तैया हथियारों को दबाह किया गया है इस ऑपरेशन में रूस ने सुखोई 25 फाइटर जेट के साथ कमों 52 भी इस्तेमाल किये हैं जिनकी हवाई बंबारी में जैलंस की के कई अट्टे उड़ गए हैं साथ में मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर से भी वारूद की बारिश की जा रही है इन हथियारों से ऐसे अट्बों को टार्गेट किया जा रहा है जहां पर जैलंस की के लॉंग रेंज वाले वेपन सिस्टम रखे गए हैं पुतिन के सामने चैलेंज ये भी है कि वो अपने हथियारों की क्वालिटी से समझावता ना करें अभी पुतिन की हथियार प्रोड़क्शन रेट तै करेगा कि पुतिन का युद्ध कितने दिन चलेगा पुतिन इस रेट को 100% वाली गैरंटी से बरकरार रखना चाहते हैं हथियारों का प्रोड़क्शन बढ़ा और असलहा थेजी से तयार हुआ तो पुतिन ज्यादा दिन तक युद्ध कर पाएं पुतिन जानते हैं कि हथियारों का प्रोड़क्शन धमा और गोला बारूट कम तयार हुआ तो रूस का युद्ध और उनका नाटों के खिलाफ एजिंडा ओंधे मोग गिर जाएगा पुतिन को अपने हथियारों की फैक्टरी की पल पल की अपडेट चाहिए पुतिन की नजर फैक्टरी के उधबादन पर हैं पुतिन की नजर हथियारों की लॉंचेंग और उससे खर्राते यूप्रेन के शैरों पर भी हैं पुतिन नहीं चाहेंगे कि उनका प्रोड़क्शन वेट गिरें वो नहीं चाहेंगे कि हथियारों की फैक्टरी हामोश पोते एस वाक बहुत बसे में